यार, specs पहनके हैं, हजारो दिक्कते होती हैं, जैसे कि specs गिरते रहते हैं आपके पूरा दिन, थोड़ी थोड़ी देर में गंदे होते हैं, फिर कुछ दिक्ता नहीं है उनमें से, अगर साथ में mask पहना हो, तो जब आप exhale करते हो, तो उनके उपर fog जम जाती है, and इसी reason से आज मैं आपको एक amazing solution बताने बाला हूँ, जो की है contact lenses, बट क्या ये safe होते हैं, क्या ये mehengे होते हैं, सब बताऊंगा आज के वीडियो में, what's up bro, welcome and welcome back to be your best, मैं हुँ Zain Kalra, and आज का वीडियो है, contact lenses guide, and इस वीडियो में giveaway का एक question भी छुपा हुआ है, तो पूरा वीडियो ध्य जान से देखना, and to be your best in looks and personality, अभी subscribe करो for 3 new videos every week, and हा, notification बाण कर देना, अभी यार सबसे पहले आते हैं, कि contact lenses होते क्या है, ये बेसिकली पतली सी, flexible सी, transparent सी film होती है, जो की आपके आखो पे directly लग जाती है, और आप उसको कुछ घंटे तक लगाय रख सकते हो, और फिर आपक टीन major type के आते हैं, एक daily disposable, एक monthly disposable, और yearly disposable, मतलब daily वाला आप एक बार पहन होगे, 8-9 घंटे के लिए उस बाद उतार के आपको fake ना पड़ेगा, वापस नी पहन सकते हैं, ऐसे monthly वाला जिस दिन खोल लिया, उससे 30 दिन बाद आपको fake नहीं पड़ेगा, और yearly जिस दिन खोल जिस बी ज़ादा visible होता है, मतलब चश्मे से तो आपका काफी ज़ादा area छुप रहा होता है, जो कि lenses में ऐसी problem नहीं है, तो वहाँ पे एक social factor अगर देखा जाए, तो आप ज़ादा visible रहते हो, तो आप ज़ादा enjoy कर सकते हो social gathering, and of course, अगर आपने lenses पहने होई हैं, तो आपक अगर आप चश्मा पहने के खेलोगे तो वह गरता बिरता रहेगा, आप uncomfortable हो जाओगे, lenses में एक case नहीं होता, और भी activities हैं जिसमें चश्मा आपको problem दे सकता है, आड सकता है, जैसे कि make out करना, इसका सबसे बड़ा advantage, जो कि मेरे लिए best advantage है, वो ये है, कि आप lenses पहनने के बा जो कि बहुत महेंगे पर जाते हैं, एक और advantage है कि आपको कोई dizziness या पिस सरदर्द नहीं होगा, जो आपको होता, अगर आप चश्मा पहनते हैं और चश्मा गंदा हो जाता, क्योंकि lenses गंदे नहीं होते हैं इतनी easy, and एक और बहुत अच्छा advantage lenses का ये है, कि ये colors में भी आ अगला colors में आते हैं, अगर आपको एकदम जटाक colors नहीं चाहिए, मतलब मैं तो recommend करूँगा red अगरा, blue अगरा, मत लेना कोभी, बड़ आप grey, spicy grey type और hazel color ले सकते होगी, बहुत अच्छे colors होते हैं, थोड़े सा natural भी लगते हैं, और cool भी लगते हैं, तो आप जब colored lenses पहने तो कौन से color का lenses prefer करोगे, में को नीचे comments में बताओ, and आजकल के time case आप से best advantage ये है, कि जब आपने mask पहना होगा, तो उसकी वज़ए से fog नहीं जमेगी आपके lenses पे, क्योंकि आपके ने आखोप लगाई हो हैं, अब आपको लग रहा होगा कि lenses तो बहुत ही साई चीज है, ल आपके 5 बजा आए हो, आपको याद रखना पड़ेगा कि lenses उतारने और फिर ही सोना है, और इवन दो lenses में colors आते हैं, बट ये उतने customizable नहीं है, जितने की specs होते हैं, जितने की चश्मे होते हैं, क्योंकि चश्मे में आप कभी भी decide कर सकते हो कि यार, अभी मैं इसका frame change करना चाता हो, 2-3 frames लेके रख सकते हो, जो अलगलग outfits के साथ जाएं, लेकिन lenses में सिरफ colors ही आते हैं, और कुछ नहीं आते हैं, अगर आपकी bifocal power है, मतलब आप negative और positive दोनों वाले चश्में यूज करते हो, तो जहां तक मेरी knowledge है, lenses, contact lenses में वैसा नहीं आता है, बाकी मैं doctor नहीं लेकिन यहां पे वो वाला आपके पास freedom नहीं है, lenses की maintenance काफी जाधा high होती है, जैसे मैं आपको बताया है कि आपको रात को आके उतारने ही पड़ेंगे किसी भी हालत में, साथ में आपको उनका solution चेंज करते रहना पड़ेगा, मानलो कि आपने monthly वाले lenses ले लिए और आपने dry लगनी शुरू हो जाएंगी, ऐसे ही मैं आपको एक अपना instance बताऊँगा, मैं रात को party करने गया, और मैंने सोचा था कि मैं सिरफ 6-7 बजे से लेके करीब 12 बजे तक की party करूँगा और तब ही पहनूँगा lenses, लेकिन फिर रात को plan ऐसा बन गया कि 12 बजे के बाद हम लोग लंबी party करने लग गया, 5-6 बजे तक party करने थे सुबह के, और सुबह तक मेरी आपको की हालत खराब हो चुकी थी, क्योंकि अपनी ड्राय हो चुकी थी, तो इसलिए यहाँ पे यह lenses की दिक्कत आ जाती है, और अगर आप किसी के घर चले गए lenses पहन के और वहाँ पे आपने जो की मैंने experience करके ही आपको यह बता रहा हूँ, even though कुछ eye doctors कहेंगे की कर सकते हो, कुछ कहेंगे नहीं कर सकते, but मैं कहूंगा कि आर regular basis में, मतलब daily basis में बिल्कुल भी lenses मत पहनो, क्योंकि regularly जब आप पहन रही होगे, तो of course आप आँखों में dryness शुरू दीरे-दीरे हो सकती पहने है, but मैं तो यह कह रहा हूँ कि जब आप regularly पहनते हो न, तो आप उतना ध्यान देना छोड़ देते हो, फिर आप कभी ऐसा करोगे कि गंदे हाथों से पहनना शुरू कर दोगे, कभी एक बार भी गल्कित से अपने गंदे हाथों से पहन लिया न, उसी टाइम आपके आखो में infection हो जाएगा, तो इसलिए lenses को सिरफ special occasions के लिए रखो, जब आप ध्यान से, तमीज से lenses को पहनोगे और अच्छे भी दिख पाऊगे, एक और बहुत important डूल, अपने दिमाग से जज़ करके मत लेना lenses, सबसे पहले जाओ एक eye doctor के पास, उनसे अपने आखों का check-up कर वहां से number लिखवाओ कि contact lenses का क्या number होना चाहिए, फिर एक trial set लो, वो पहनना शुरू करो, वो पसंद आना शुरू हो, तो उसके बाद ही आप online मंगवा सकते हो, मैं जैसे बहुत पहले से पहन रहा हूँ, मैं Amazon से ही मंगवाता हूँ हमेशा, मुझ अच्छे brands पता है, मुझ कि जिनको आप एक दिन पहन के उतार के फेग सकते हो, उनमें बहुत कम जंजट होती है, कुछ maintain नहीं करना होता, एक बार निकाले packet से, पहने, मस, इदर इदर घूमे, फिर जब खतम होगया काम, उतार के फेग दिये, लेकिन हाँ, उसकी वज़ा से वो costly हो जाते हैं, लेकि कि एक lens का जो pair होगा, वो थोड़ा सा costly होगा, monthly वाले से, लेकिन मालो आपने monthly वाले ले लिए, वो 30 दिन में आपको खोडने के बाद फेक नहीं पड़ेंगे, लेकिन आपने 30 दिन में पहने उनको सिर्फ 10 या 15 बार, तो फिर तो वो भी महंगे हो गए न, तो इसलिए अच में जादा कोई problem नहीं होरी उनको पहनने से, क्योंकि मुझे तो बहुत जादा problem होती है, रोज रोज lenses पहनने से, और यह मैं आपको पहले clear कर चुका हूँ कि आपको कभी भी 10 घंटे से जादा lenses नहीं पहनने चाहिए, और रात को सोते टाइम तो बिल्कुल भी पहन के मत सो 0.75, तो मैं इसी हिसाब से lenses मंगाता हूँ, बट आप स्टिल एक doctor को consult करके ही मंगाना, मैं doctor नहीं हूँ, YouTube पे और कोई भी doctor नहीं है, तो please doctor के पास ही जाना, doctor के पास जाओगे तो वो हो सकता, आपको ये भी बताएं कि आपकी spherical, मतलब कि जो normal power होती है, वो ही नहीं है, साथ में cylindrical power भी है, cylindrical power होती है, एक access correlated, वो अगर आपकी है, तो उसके हिसाब से special lenses होते हैं, toric lenses, वो अलग से आते हैं, और lenses को maintain करने के लिए बहुत important चीज़ जो होती है, वो होती है lenses का cleaning solution, अब वो cleaning solution सारे almost same होते हैं, उसमें कुछ नहीं होता, basic chemical होता है, वो आप सस्ते वाला भी ले लोगे, तो same बात रहेगी, तो उसका भी मैं link नीचे दे दूँगा, Amazon से सस्ते वाले उठा के, अब आज आते हैं कि contact lenses का best brand कौन सा है, देखो, सिरफ तीन brand है, जो normal contact lenses में सबसे comfortable lenses बनाते हैं, एक तो हो गया Bosch & Lomb, एक हो गया Alcon, और एक हो गया Johnson & Johnson, इसमें से मेरे ह साब से Bosch & Lomb के सबसे ज़्यादा comfortable होते हैं, और उनका एक eye connect वाला आता है, उससे सस्ते lenses में आज तक में देखें, और बहुत बढ़ी है हो, और अगर आपको color वाले लेने हैं, तो aqua color करके बहुत सस्ते color daily lenses आते हैं, वो ले सकते हो, आप मैं भी वाले यूज़ करता हूँ तो अब आजाते हैं इस वीडियो के गिववे पे इस वीडियो पे भी 5000 लाइक संप्लीट होते ही, मैं गिववे करूँगा एक 2000 रुपीज का online shopping voucher, जिसका result अनाउंस होगा हमारे Instagram पेज पे, तो गिववे में participate करने के लिए आपको subscriber तो होने ही पड़ेगा, साथ मैं इस व वीडियो के बीच मैं पूछा था, तो गिववे कले, all the best, look your best, feel your best and be your best.